तो आज हमारा वेव्स का लेक्चर नंबर ट्वेल्व है और आज जो है वो मैंने वेव स्पीड जो है उसको कैलकुलेट करना है और वेव स्पीड को कैलकुलेट करने के दो तरीके हैं। पहला मेथड जो है उसको हम कहते हैं डायमेंशनल एनालिसिस और दूसरा मेथड जो है उसको हम कहते हैं mechanical एनालिसिस या एनालिटिकल एनालिसिस भी कहते हैं। तो जो स्पीड ऑफ वेव है, इन दो मेथड्स के ज़रिए हमने स्पीड ऑफ वेव जो है उसको कैलकुलेट करना है किसी स्ट्रिंग के अंदर। आप कंसिडर करें एक ट्रांसफर पल्स है, ये पहले मैं डायमेंशनल एनालिसिस जो है उसको डिस्कस करने लगा हूँ। कंसिडर करें कि एक ट्रांसफर पल्स है जो कि मूव कर रही है एक स्ट्रेच स्ट्रिंग के अंदर। Consider a transverse pulse is moving through a stretch string. एक स्ट्रेच स्ट्रिंग के अंदर से एक ट्रांसफर पल्स जो है वो मूव कर रही है, ठीक है, यानी कि इस तरह ये एक स्ट्रिंग है और इसके अंदर ये एक ट्रांसफर पल्स जो है वो मूव कर रही है। तो ये जो है ये मूव कर रही है फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। तो इसकी जो फेज वेलोसिटी है, यानी कि ये जिस वेलोसिटी के साथ इस स्ट्रिंग के अंदर मूव कर रही है वो डिपेंड कर रही है upon linear mass density and tension. The phase velocity, यानी कि जो फेज वेलोसिटी है of the wave depend upon, तो वो डिपेंड कर रही है किस किस के ऊपर, number one linear mass density और नंबर टू के ऊपर टेंशन, टेंशन की फोर्स, टेंशन फोर्स।
लीनियर मास डेंसिटी यानी कि अब ज़ाहिर बात है ये स्ट्रिंग है और ये एक ही डायमेंशन में है, ठीक है। जैसे आप देखें कि ये मार्कर है तो ये एक ही डायमेंशन में है, तो लीनियर मास डेंसिटी जितना मास इस लेंथ के ऊपर डिस्ट्रीब्यूटेड है उसको हम कहेंगे लीनियर मास, यानी कि मास पर यूनिट लेंथ, इसकी लेंथ के ऊपर जितना मास है वो लीनियर मास डेंसिटी होगी। तो ये जो फेज वेलोसिटी है, यानी कि जिस फेज वेलोसिटी के साथ ये वेव स्ट्रिंग के अंदर मूव कर रही है, वो दो चीज़ों पे डिपेंड करती है कि लीनियर मास डेंसिटी कि कितना mass per unit length distributed है, और टेंशन, जाहिर बात है स्ट्रिंग है तो उसके अंदर टेंशन की फोर्स होगी, तनाव की फोर्स होगी। तो अब इन दो फैक्टर्स के ऊपर ये डिपेंड करता है। तो जो हमारे पास लीनियर मास डेंसिटी है, लीनियर मास डेंसिटी, ये लीनियर मास डेंसिटी जो है इसको हम म्यू से करते हैं, मास पर यूनिट लेंथ, ठीक है, इसको हम कहते हैं मास पर, यानी कि जितना मास उस लेंथ के ऊपर डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो अब फेज वेलोसिटी v जो है वो दो factors tensional force F A और mu B linear mass density के ऊपर डिपेंड करती है। तो यहाँ पर ए और बी जो है वो कांस्टेंट्स हैं और ए और बी की value, A and B are constants and their values will be determined, और इनकी वैल्यूज जो हैं वो डिटरमिन की जाएंगी with the help of dimensional analysis, और इनकी वैल्यू डायमेंशनल एनालिसिस की मदद से कैलकुलेट की जाएगी। तो जो डायमेंशंस जो है ये फर्स्ट ईयर का जो चैप्टर नंबर वन है मेजरमेंट का, उसके अंदर डायमेंशनल एनालिसिस सिखाए जाते हैं कि जितनी भी फिजिकल क्वांटिटीज होती हैं, ड्राइड फिजिकल क्वांटिटीज, वो बेसिक फिजिकल क्वांटिटीज के ऊपर डिपेंड करती हैं, जिसमें लेंथ, मास और टाइम, ये तीन हमारे पास मेन बेसिक फिजिकल क्वांटिटीज होती हैं। तो अब इसमें इस इक्वेशन के अंदर, इस इक्वेशन को मैं कह देता हूँ कि ये कोई कैपिटल इक्वेशन ए है, इस इक्वेशन ए में v जो है ये क्या है, ये d ओवर टी है, डिस्प्लेसमेंट ओवर टाइम। तो डिस्प्लेसमेंट को लेंथ में मेजर करते हैं और टाइम को टी में तो इसकी एल टी इनवर्स इसकी डायमेंशंस होंगी। अब दूसरा एफ है, तो by Newton second law F is equal to M A, तो एम ए किसके बराबर होता है? ए होता है we over T के, और वी बराबर होता है डी ओवर टी के। तो वी की वैल्यू इसके अंदर पुट करें तो ये आएगा डी ओवर टी स्क्वायर, तो ये हो जाएगा डी ओवर टी स्क्वायर। तो इसके डायमेंशन लिखें, mass capital M, D length और टी स्क्वायर। तो यानी कि ये आ जाएगा M L T inverse. These are the dimensions of force. ये आपके पास फोर्स की डायमेंशंस जो हैं <clears throat> वो आ जाएंगी। उसके बाद अब हमारे पास रहेगा म्यू बी, तो म्यू क्या है? M over L, M L यानी कि एम एल इनवर्स। अब ये जो इक्वेशन ए है इसको आप लिख सकते हैं कि we proportionality ख़त्म कर दूं तो K F of A mu of B, और अगर के को मैं वन ले लूं तो वी मेरे पास F of A mu of B के बराबर आ जाएगा। तो ये इक्वेशन बी आ जाएगी। तो अब ये सारी वैल्यूज जो म्यू एफ और वी की कैलकुलेट की हैं इनको आप इक्वेशन नंबर बी के अंदर सब्स्टिट्यूट कर दें, क्योंकि आपने ये डायमेंशंस कैलकुलेट कर ली हैं। तो वी आपने क्या कैलकुलेट की है? L T inverse, F A M L T inverse A और एम एल इनवर्स बी। ये वैल्यूज आपने कैलकुलेट की हैं। अब आप कंपेयर करें कोएफिशिएंट्स को बोथ साइड के ऊपर, तो आप देखें कि पहले एम को हम देखते हैं, तो एम की हमारे पास ए और बी, ए प्लस बी और इस तरफ कोई भी नहीं है तो जीरो, इक्वेशन वन आ गई। उसके बाद एल को देखें, एल की power A, A minus B is equal to one, ये दूसरी इक्वेशन आ गई। उसके बाद आप देखें T minus two A minus one, minus minus से कट गया तो a is equal to one over two आ गया। पहली इक्वेशन में पुट करें, ए की value one over two plus b is equal to zero, तो b is equal to minus one over two. तो ये आपने कोएफिशिएंट्स जो हैं इनको कैलकुलेट कर लिया। आप इनको इक्वेशन नंबर बी के अंदर ए और बी की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करें तो v आपके पास क्या आ जाएगा, ए की वैल्यू आपके पास है वन ओवर टू और बी की value minus one over two, यानी कि v f over mu one over two, यानी कि v is equal to f over mu. This is the velocity of wave in a string. ये हमारे पास जो है रिक्वायर्ड wave speed है किसी mechanical wave की, ठीक है जी। This is a required wave speed of a mechanical wave. ये हमारे पास रिक्वायर्ड wave speed है किसी mechanical wave की, ये यानी कि जो फोर्स, टेंशन की फोर्स और डिपेंड कर रही है लीनियर मास डेंसिटी के ऊपर, इन दो चीज़ों पर स्पीड जो है वेव की, mechanical wave की, वो डिपेंड करती है। यानी कि टेंशन की फोर्स बढ़ाएंगे तो स्पीड बढ़ेगी क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, और लीनियर मास डेंसिटी कम होगी तो स्पीड कम होगी, लीनियर मास डेंसिटी ज़्यादा होगी, लीनियर मास डेंसिटी कम होगी तो स्पीड ज़्यादा होगी, लीनियर मास डेंसिटी ज़्यादा होगी तो स्पीड कम होगी क्योंकि उसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है जी। तो ये हमारे पास था फर्स्ट मेथड जिसको हम कहते हैं डायमेंशनल एनालिसिस। अब दूसरा हमने कैलकुलेट करना है, दूसरा मेथड जो है उसको हम कहते हैं mechanical एनालिसिस। mechanical एनालिसिस से तो mechanical एनालिसिस में भी उसी तरह ही कंसिडर करें ट्रांसवर्स वेव है which is moving through a stress string. Consider a transverse wave which is moving through a stretched string.
जो कि एक स्ट्रेच स्ट्रिंग के थ्रू जो है वो मूव कर रही है। एक आपके पास जो है वो ट्रांसफर वेव है। तो ये वेव भी लाइट से लेफ्ट को, लेफ्ट से राइट को मूव कर रही है स्ट्रिंग के अंदर। तो जो स्पीड है वेव की वो उसी तरह डिपेंड करेगी किसके ऊपर, टेंशन के ऊपर और लीनियर मास डेंसिटी के ऊपर। मिसाल के तौर पर ये वेव है यूं इस तरह करके मूव कर रही है। अब मैकेनिकल एनालिसिस के अंदर मैं एक लेंथ एलिमेंट डेल्टा एक्स जो है वो उठाऊंगा एक सेक्शन इस स्ट्रिंग के ऊपर, ठीक है। Consider a length element of delta x, एक लेंथ एलिमेंट जो है डेल्टा एक्स का on the section of string, string के किसी सेक्शन, अब ये पूरा स्ट्रिंग है ना तो इसके ऊपर छोटे छोटे लेंथ एलिमेंट आप ले सकते हैं जिनको आप डेल्टा एक्स, छोटे छोटे लेंथ एलिमेंट जिनको, क्योंकि ये एक्स डायरेक्शन में ये मूव कर रही है। तो डेल्टा एक्स का एक लेंथ है, क्योंकि ये पूरी जो लेंथ है स्ट्रिंग की उसमें छोटे छोटे लेंथ के एलिमेंट्स हैं, तो एक डेल्टा एक्स का लेंथ एलिमेंट मैं उठा लूंगा। तो अब यहां पर आप देखें कि वेव के अंदर कर्व है, there is a curve in wave. ये आप देखें कि ये, ये कर्व आ रहा है, ये वेव के अंदर जो है वो कर्व आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, कंसिडर करेंगे एक सर्कल ऑफ रेडियस are, ठीक है जी, क्योंकि वेव के अंदर कर्व आ रहा है, so we consider a circle of radius R. हम एक सर्कल जो है उसको कंसिडर करेंगे जिसका कि रेडियस जो है वो आर के बराबर है और ये कोई एंगल थीटा बना रहा है with origin, which is making angle theta with origin, जो कि ओरिजिन के साथ कोई एंगल थीटा जो है वो बना रहा है। तो मैं यहाँ पर ये सेक्शन जो है इसकी फिगर आप बनाता हूँ इस जगह पर। आप देखें कि हमने ये एक सेक्शन उठाया है वेव का ये, और यहाँ पर हमने ये लेंथ एलिमेंट लिया है इसका डेल्टा एक्स। एक फोर्स इस पर इस तरफ से लग रही है एफ वन और एक फोर्स इसके ऊपर इस तरफ से लग रही है एफ टू। ठीक है, दो फोर्सेस जो हैं वो लग रही हैं। ये इसका ओरिजिन है ओ, और इसको मैं इसके साथ मिला देता हूँ, इसको मैं इसके साथ मिला देता हूँ। तो यहाँ से ये थीटा, ये भी थीटा एंगल बना रहा है और आर इसका ये रेडियस है। अब यहाँ पर फोर्स ऑफ टेंशन है ये जो दोनों साइडों जो है स्ट्रिंग की उसके ऊपर एक्ट कर रही है। There is a force of tension in string which is acting on both sides of the string. जो स्ट्रिंग की दोनों साइडों के ऊपर जो है वो एक्ट कर रही है। तो जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है वो कैंसिल आउट हो जाएंगे क्योंकि इनकी कोई भी कंट्रीब्यूशन नहीं है towards the transverse displacement of the wave. The horizontal components will cancel out. Horizontal component यानी कि जो हॉरिजॉन्टल के लाएंगे ये कैंसिल हो जाएंगे because they have no contribution towards the transverse displacement of wave. इनका कोई भी जो है वो जो ट्रांसवर्स डिस्प्लेसमेंट है वेव का उसके टुवर्ड्स कोई भी कंट्रीब्यूशन जो है वो नहीं है, लिहाजा जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स हैं वो कैंसल आउट हो जाएंगे। यानी कि आप कह सकते हैं कि summation F of x is equal to ज़ीरो। तो F one cos theta one minus F two cos theta two is equal to zero, यानी कि F one cos theta one is equal to F two cos theta two के बराबर आ जाएगा। तो चूंकि यहाँ पर theta one theta two theta के बराबर है, लिहाजा आपके पास F one is equal to F two is equal to F जो है इसके बराबर वैल्यू आ जाएगी। अब लेकिन जो वर्टिकल एक्सिस है, ये तो हॉरिजॉन्टल थे ना, लेकिन वर्टिकल एक्सिस के ऊपर जो कंपोनेंट्स हैं फोर्स के वो एड अप हो जाएंगे। But along the vertical axis the components of force will add up. ठीक है ना, ये वर्टिकल जो है इसका y ये और ये इसका x था, तो अलोंग वर्टिकल जो है वो कंपोनेंट्स जो हैं वो एड अप हो जाएंगे। तो अब जो फर्स्ट कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम है summation is equal to zero, तो F one sine theta one plus F two sine theta two, तो that is equal to F perpendicular, यानी कि परपेंडिकुलर कंपोनेंट जो है वो एग्जिस्ट कर रहा है, ये इसके बराबर आ जाएगा। अब आपको पता है कि F one F two F के बराबर है, theta one theta two theta के बराबर है, तो F sine theta plus F sine theta is equal to F perpendicular, तो ये क्या आ जाएगा two F sine theta F perpendicular. ठीक है, ये two F sine theta F perpendicular के बराबर है। अब अगर यहां पर हम स्मॉल एंगल अप्रॉक्सीमेशन लगा दें, स्मॉल एंगल अप्रॉक्सीमेशन, तो स्मॉल एंगल अप्रॉक्सीमेशन कहती है कि जो साइन ऑफ थीटा है that goes to theta, तो two F theta is equal to F perpendicular. इसको आप कह दें कि ये कोई आपके पास इक्वेशन ए जो है वो आ गई। अब जो हमारे पास इक्वेशन होती है आर्क लेंथ की, ठीक है, जो आर्क लेंथ की इक्वेशन है वो क्या होती है हमारे पास, S is equal to R theta. तो यहां पर मैं एस को रिप्लेस कर देता हूं डेल्टा एक्स से और आर को कैपिटल आर से। तो delta x is equal to two R theta, क्योंकि ये दो एंगल यहां पर हमारे पास बन रही हैं, ठीक है। Theta plus theta is equal to two theta, ये दो एंगल जो हैं ये हमारे पास बन रहे हैं। तो ठीक है जी, दो angle theta one theta two is equal to two theta, क्योंकि हमने कहा हुआ है कि थीटा वन थीटा टू के बराबर है, तो theta plus theta is equal to two theta के बराबर जो है ये आ जाएगा। तो अब आपके पास जो है ये two R theta, delta x two R theta के बराबर आ जाएगा। तो थीटा यहां से हमारे पास delta x over two R के बराबर आ जाएगा। अब ये जो थीटा है delta x over two R, इसको इक्वेशन नंबर ए के अंदर आप यूज करें तो F perpendicular two F theta की value delta x over two R. तो यहां पर अब एफ परपेंडिकुलर जो है ये टू टू के साथ कैंसिल हो गया, तो F perpendicular F delta x over R के बराबर आ जाएगा और इसको कह दें कि ये इक्वेशन नंबर बी है आपके पास, ठीक है, that is equation number B. Now जो फोर्स ऑफ टेंशन है, अब जाहिर बात है ये कर्व बन रहा है यहां पर, तो जो फोर्स ऑफ टेंशन है वो एक्चुअली सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रही है। The force of tension is providing centripetal force. तो टेंशन की जाहिर बात है सेंट्रीपिटल फोर्स जो है वो किसी दूसरी फोर्स की वजह से आती है, तो सेंट्रीपिटल जो टेंशन फोर्स है वो सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रही है। तो एफ परपेंडिकुलर हमारे पास M V square over R के बराबर है। तो अब इसके अंदर ये जो F perpendicular M V square over R है, इसके अंदर मास आ रहा है एम, तो एम को हम कह देते हैं कि ये डेल्टा एम के बराबर है, यानी कि F perpendicular delta M V square over R, इसको ले लेते हैं। तो म्यू जो होता है वो होता है delta M over delta X, mass per unit length. तो यहां से म्यू डेल्टा एक्स जो है वो डेल्टा एम के बराबर आ जाएगा। तो ये वैल्यू इधर पुट करें तो एफ परपेंडिकुलर डेल्टा एम की जगह mu delta X V square over R, ये एफ परपेंडिकुलर की वैल्यू आ जाएगी। तो ये हो जाएगी इक्वेशन नंबर सी। अब सी और जो आपके पास इक्वेशन बी है उसको कंपेयर कर ले, compare C and B. C और बी जो है इसको कंपेयर कर लें, तो सी और बी को कंपेयर करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, आपके पास आ जाएगा mu delta X V square over R is equal to F delta X over R. ये चीज जो है ये आपके पास बन जाएगी इक्वेशन। ये तो यहां पर आप देखें कि आर आर से कैंसिल हो जाएगा, डेल्टा एक्स डेल्टा एक्स से कैंसिल हो जाएगा, तो F is equal to mu V square, तो V square F over mu, तो वी जो है वो F over mu under root. तो यही हमारे पास रिक्वायर्ड एक्सप्रेशन है for the speed of a wave in string with mechanical analysis. ठीक है, तो ये मैकेनिकल एनालिसिस की मदद से हमने सेम एक्सप्रेशन जो है उसको कैलकुलेट कर लिया। तो ये पेपर में आपसे वो क्वेश्चन पूछ सकता है कि speed of mechanical wave जो है उसको कैलकुलेट करें किसी स्ट्रिंग के अंदर। तो अगर वो मेंशन नहीं करता कि कौन से मेथड से करें तो आप किसी भी मेथड से करते हैं, लेकिन अगर वो मेंशन कर देता है कि मैकेनिकल से करें तो फिर मैकेनिकल से करेंगे, यहाँ वो कहता है कि डायमेंशनल से करें तो डायमेंशनल से करेंगे, अगर कोई मेंशन नहीं करता तो फिर जिससे मर्जी आप कर लें। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक जो है वो है हमारा the wave equation, equation of wave. ठीक है, हमने वेव की इक्वेशन यानी कि वेव जो है किस इक्वेशन को फॉलो करती है वो इक्वेशन हमने कैलकुलेट करनी है, यानी कि प्लेन वेव की इक्वेशन जो है उसको कैलकुलेट करना है। तो कंसिडर करें कि एक ट्रांसफर वेव है जो कि मूव कर रही है in positive x direction. Consider a transverse wave which is moving in positive x direction, जो कि पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन के अंदर मूव कर रही है। अब जो मोशन है वेव की, इसके अंदर पार्टिकल जो है वो वाइब्रेट कर रहे हैं अबाउट their mean position और ये सिंपल हार्मोनिक मोशन जो है वो परफॉर्म कर रहे हैं। तो दो फोर्सेस जो एक्ट करेंगी on the ends of the string, यानी कि जिस स्ट्रिंग के अंदर ये वेव प्रोपोगेट कर रही है उसकी दोनों साइड पर दो फोर्सेस एक्ट करेंगी, यानी कि एक साइड ये और एक साइड ये। इसमें एक लेंथ एलिमेंट हम ले लेते हैं डेल्टा एक्स, तो एक साइड पे ये एफ वन यहाँ पर फोर्स लगेगी और एक साइड पे ये एफ टू यहाँ पर फोर्स लगेगी। हम एक स्मॉल एलिमेंट हमने इस स्ट्रिंग के ऊपर डेल्टा एक्स जो है वो ले लिया। अब ये जो फोर्सेस लग रही हैं इनको हमें कंपोनेंट्स के अंदर रिजॉल्व करना पड़ेगा, तो मैं इनको कंपोनेंट्स के अंदर रिजॉल्व कर देता हूँ। ये एक और फिगर यहाँ पर बना रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखें कि हमारे पास जो ये इस जगह पर फोर्स है ये एफ टू है, तो ये एफ टू का इधर सामने वाला F two sine theta two, ये साइन थीटा एंगल, ये थीटा वन एंगल और F two cos theta two, तो इसके सामने वाला F one sine theta one ये एफ वन फोर्स है और इधर F one cos theta one, ये हमारे पास दो फोर्सेस हैं इधर एफ टू और एफ वन, और इनके ये कंपोनेंट्स जो हैं वो बन रहे हैं जो कि दो एंड्स के ऊपर एक्ट कर रही हैं। तो अब हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स के लिए summation F of x is equal to zero, तो F one cos theta one minus F two cos theta two is equal to zero, तो F one cos theta one F two cos theta two, चूँकि थीटा वन थीटा टू के बराबर है और एफ वन एफ टू के बराबर है, तो हमारे पास F one cos theta one F two cos theta two F के बराबर आ जाएगा। अब जो वेव ट्रांसफर है चूंकि, तो इसके वर्टिकल कंपोनेंट्स जो हैं वो कंट्रीब्यूट करेंगे, तो summation F of Y is equal to zero, तो समेशन एफ ऑफ वाई जो है that is equal to F one sine theta one plus F two sine theta two, ये आ जाएगा हमारे पास, इक्वेशन आ जाएगी। तो आप इस इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर दें अब दोनों साइडों के ऊपर और डिवाइड कॉस थीटा से, तो ये हमारे पास आ जाएगा summation F of Y F one sine theta one cos theta one cos theta one plus F two sine theta two cos theta two cos theta two. ये मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया हमने कॉस थीटा वन और कॉस थीटा टू के साथ, तो ये क्या आ जाएगा summation F of Y F one tan theta one cos theta one plus F two tan theta two cos theta two. अब क्योंकि हमें ये इस बात का पता है कि हमारे पास ये कंडीशन है कि F one cos theta one F two cos theta two जो है वो एफ के बराबर है, तो हम इसको लिख सकते हैं कि summation F of Y is equal to F tan theta one plus F tan theta two. We can write this. और यहाँ पर ये समेशन एफ ऑफ वाई आ जाएगा F into tan theta one plus tan theta two, F को कॉमन निकाल लेंगे। तो अब ये चेंज आ रही है एंगल के अंदर, तो summation F of Y F delta tan of theta, इसको कह लेंगे इक्वेशन नंबर वन जो है वो आ गई। अब बाय न्यूटन सेकंड लॉ न्यूटन के सेकंड लॉ के मुताबिक जो हमारे पास समेशन एफ ऑफ वाई है that is equal to delta M A, ये डेल्टा एम ए के बराबर है। तो ये इक्वेशन वन है तो ये टू है, तो आप कंपेयर कर लें वन एंड टू को। तो वन एंड टू को आप कंपेयर करेंगे तो F delta tan of theta is equal to delta M A के बराबर जो है वो आ जाएगा। अब यहाँ पर लीनियर मास डेंसिटी का कंसेप्ट है, तो mu delta M over delta X है, तो delta M mu delta X के बराबर है। तो ये आ जाएगा F delta tan of theta mu delta X A. तो इसको हम राइट डाउन कर सकते हैं F delta tan of theta over delta X mu A के बराबर। अब यहां पर tan of theta obviously slope है और ए जो है ये ट्रांसफर एक्सेलरेशन है, तो ए जो है ये बराबर होगा delta y square over delta t square के, और tan ऑफ थीटा चूंकि स्लोप है तो tan ऑफ थीटा बराबर होगा delta y over delta x के। तो ये वैल्यूज यहां पर सब्स्टिट्यूट करें तो F delta into tan of theta की जगह पर delta y over delta x over delta x is equal to mu delta y square over delta t square. This will become. तो अब आप देखें कि हमारे पास यहाँ पर अब इसको हम राइट डाउन कर सकते हैं कि डेल्टा एक्स को हम ज़ीरो के बराबर ले लें और डेल्टा टी को भी हम ज़ीरो के बराबर जो है वो लिमिट ले लें, तो उस सूरत में ये इक्वेशंस हमारे पास क्या बनेंगी।
F limit delta x goes to zero, delta over delta x, delta y over delta x is equal to mu limit delta t goes to 0 delta y square over delta t square, ये आ जाएगा। तो जब लिमिट लगेगी तो ये पार्शियल डेरिवेटिव में बदल जाएगा, curly over curly x, curly y over curly x, mu limit जब तो ये डेरिवेटिव के अंदर तो curly y square over curly t square इसके बराबर जो है ये आ जाएगा। तो इसको आप राइट डाउन कर सकते हैं, F curly square y over curly x square is equal to mu curly square y curly y square over curly t square. तो यहाँ पर हमें हम पता है कि जो वैल्यू होती है हमारे पास एफ की, ठीक है, v is equal to F over mu का अंडर रूट, तो v square F over mu, F की वैल्यू निकाले तो म्यू we square F, ये वैल्यू इधर पुट करें, mu v square curly square y over curly x square mu curly square y over curly t square. तो म्यू म्यू से कैंसिल हो गया, curly square y over curly x square one over v square curly square y over curly t square. ये जो इक्वेशन है, इस इक्वेशन को हम कहते हैं this known as wave equation. तो ये जो इक्वेशन हमारे पास निकल आई है, इसको हम wave equation का नाम देते हैं कि curly square y over curly x square one over v square curly square y over curly t square. This is the required equation of wave. यानी कि अगर आपको क्या इक्वेशन ऑफ वेव, आप देखिए ये प्लेन वेव की इक्वेशन है, एक्स पोजीशन है जिसमें प्रोपोगेट कर रही है और वाई उसका ट्रांसफर डिस्प्लेसमेंट है। तो हम इसको इसलिए कहते हैं कि this is the solution of plane wave, यानी कि ये प्लेन वेव की आपके पास इक्वेशन है। तो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड जो होते हैं उनको भी इस फॉर्म में हम लिख सकते हैं कि curly square E over curly X square one over C square curly square E over curly T square. इसी तरह मैग्नेटिक फील्ड को curly square B over curly X square one over C square curly square B over curly T square. तो this is the equation of wave, इसको हम इक्वेशन ऑफ वेव का नाम देते हैं। तो ये भी पेपर के अंदर आपसे वो क्वेश्चन पूछ सकता है कि प्लेन wave equation को ड्राइव करें या इक्वेशन ऑफ वेव जो है उसको ड्राइव करें। ठीक है, तो मैं अब यहाँ पर जो है इसको लेक्चर को एंड करता हूँ। तो अब हम जो है वो मंडे को होपफुली कॉलेज में ही क्लास होगी और फिर वहाँ पर मैं मैकेनिक्स से स्टार्ट करूँगा। तो अभी मैं यहाँ पर इसको क्लास को एंड कर रहा हूँ।